नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा दोस्तों, जो आपके शरीर के खून को पतला करने का काम करेगा और खून को गाढ़ा होने की समस्या को दूर करेगा, खून को साफ भी करेगा, जिससे कि आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाएगा, आपकी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया रुक जाएगी। दोस्तों, नसों की ब्लॉकेज को खोल देगा। यदि आपको मांसपेशियों का दर्द है या किसी भी प्रकार का जोड़ों का या शरीर का दर्द है दोस्तों, उसका भी ये एक कारगर इलाज है। डायबिटीज रोग को बिल्कुल कंट्रोल करने का काम करेगा। इस शुगर की बीमारी के जो कॉम्प्लिकेशन हैं उन सबसे भी बचा कर रखेगा। खून की गंदगी को साफ करेगा, कोलेस्ट्रॉल की समस्या का इलाज करेगा, heart blockage, heart attack और इन दिल की बीमारियों से बचा कर रखेगा। दोस्तों, आपके मोटापे को भी कंट्रोल करने का काम करेगा, आपके हाई बीपी को हाथों हाथ कंट्रोल करेगा। ऐसा चमत्कारी नुस्खा है और दोस्तों इसको आप अपने घर पर ही बना सकते हैं। इस नुस्खे को बनाने के लिए जो सबसे पहली मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों दालचीनी। और दोस्तों dalchini ke fayde कौन नहीं जानता। दालचीनी को मसालों की रानी कहा जाता है। दोस्तों दालचीनी के अंदर वो सभी गुण मौजूद होते हैं जो आपके शरीर को निरोगी बना सकते हैं। दालचीनी में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दालचीनी में ऐसे ऐसे केमिकल कंपाउंड हैं जो आपके शरीर को बीमारियों से बचाने का काम करते हैं। दोस्तों दालचीनी में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी मौजूद होते हैं जो आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करते हैं। डायबिटीज और ब्लड शुगर के लिए तो दालचीनी एक वरदान की तरह काम करती है। यदि किसी भी व्यक्ति को शुगर की बीमारी है तो उसको दालचीनी को अपने आहार में जरूर शामिल करना चाहिए यदि वह अपने इस डायबिटीज लेवल को कंट्रोल में रखना चाहता है, क्योंकि दालचीनी के अंदर एंटी डायबिटिक गुण पाए जाते हैं जिससे कि उनकी जो शुगर की वो है उसको कंट्रोल करने का काम करती है। क्योंकि दालचीनी में मौजूद पॉलीफिनोल सीरम ग्लूकोज और इंसुलिन को कम करके डायबिटीज के खतरे को कम करने का काम करता है। इस बीमारी से होने वाले कॉम्प्लिकेशन से भी आपको बचा कर रखता है। दोस्तों दालचीनी डायबिटीज के साथ ही हानिकारक कोलेस्ट्रॉल को भी कम करके हृदय को स्वस्थ बनाने का काम करती है। दोस्तों यदि आप एक चौथाई चम्मच दालचीनी का प्रयोग, एक चौथाई चम्मच छोटे चम्मच का प्रयोग दालचीनी का करेंगे तो इससे आपका जो बैड कोलेस्ट्रॉल है वो दूर हो जाएगा, heart blockage और heart attack की समस्या दूर हो जाएगी, आपकी दिल की बीमारियों का इलाज हो जाएगा। सभी तरह के दर्द से आपको छुटकारा दिला सकती है दालचीनी। पेट और पाचन के लिए बहुत कारगर दवा है। ये आपके पाचन को मजबूत करने का काम करती है क्योंकि इसके अंदर एंटी माइक्रोबायल गुण होते हैं जो पाचन तंत्र व पेट में संक्रमण का कारण बनने वाले बैक्टीरिया से लड़ने में एक कारगर तरीके से काम करते हैं। दोस्तों इससे आप पेट के रोगों से बचे रहते हैं, कब्ज, गैस और एसिडिटी का आपको कभी सामना नहीं करना पड़ता। मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए भी दालचीनी कारगर दवा है। ये आपको स्ट्रेस से बचाकर रखती है। दोस्तों दिमाग को तेज करने का काम भी करती है ये दालचीनी। तो देखा दोस्तों कैसे दालचीनी आपके शरीर के लिए कारगर दवा की तरह काम करती है, आपकी इम्यून पावर को बढ़ाती है, मोटापे को कंट्रोल करती है, क्योंकि इसके सेवन से आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है। क्योंकि दालचीनी में पॉलीफिनोल मौजूद होता है जो एक प्रकार का एंटीऑक्सीडेंट है, जो आपके मोटापे को कंट्रोल करने में आपकी मदद करता है, फंगल इन्फेक्शन से बचाती है, आपकी त्वचा को हमेशा जवां बनाकर रखती है। दोस्तों ये तो पता चल गया आपने कि दालचीनी का आपने प्रयोग करना है और दालचीनी से आपके शरीर को ये ये फायदे होते हैं। अब मेन जो मुख्य बात आती है वो ये आती है कि आपने दालचीनी का प्रयोग करना कैसे है। सबसे मेन चीज यही है, क्योंकि उसके ऊपर ही आपके फायदे डिपेंड होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप दालचीनी का एक टुकड़ा लें और उसको एक पानी, एक गिलास पानी में उबाल कर पी लें, या फिर आप इसका यदि आपके पास पाउडर है तो आप एक चौथाई चम्मच, छोटा चम्मच पाउडर का एक गिलास हल्के गुनगुने पानी में उसको मिलाकर उसको कट कट करके पी जाएं। आप इस तरीके से भी दालचीनी का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा, आप दालचीनी को एक चौथाई छोटे चम्मच दालचीनी को आप शहद के साथ मिक्स करके भी दालचीनी का सेवन कर सकते हैं। यदि आपको डायबिटीज की समस्या है तब आप इसको पानी के साथ सेवन कीजिए, लेकिन यदि आपको डायबिटीज की समस्या नहीं है तब आपने दोस्तों इसका सेवन शहद के साथ ही करना है, क्योंकि जो फायदे आपको शहद के साथ सेवन करने से मिलेंगे, क्योंकि वो दालचीनी के फायदों को और बढ़ाने का काम करेगा। एक तो दालचीनी अपने आप में ही स्ट्रोंग है, औषधि है, और यदि आप इसका सेवन शहद के साथ मिलाकर करेंगे तो ये सुपर स्ट्रोंग हो जाएगी। यानी वो कहते हैं ना सोने पर सुहागे वाली कहावत है, तो ये भी ऐसा ही हो जाएगा और आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करेगी। आपके शरीर के अंदर सांड जैसी ताकत आ जाएगी। यदि आपकी नसों में गैस की समस्या है तो उसको दूर करेगी। दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस दालचीनी का प्रयोग शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।